ओम हरि ओम ओम सर्वमंगलमांगल्ये शिवे सर्वासाधिके शरण्ये के गौरी नारायणी नमोस्तुते। जय सिया राम। साथियों नमस्कार। साथियों Astrologer J.k Rai का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। साथियों यदि आप हमारे चैनल पर प्रथम बार उपस्थित हुए हैं अथवा हमारे वीडियो पहली बार देख रहे हैं, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बगल में बेल आइकन घंटी प्रेस कर लें, जिससे आपको नई नई बातें समय से पता चलती रहे, आप उनसे अवगत होते रहें। तो साथियों आइए मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको अंक ज्योतिष के विषय में मैं आपको बहुत पहले जानकारी देता रहता था, आप उसकी प्रशंसा करते थे, आपने उसको अच्छी तरह से देखा, तो अन्य विषयों की वजह से मैं उस वीडियो को, उन चीज़ों को नहीं छू सका था। अब मैं पुनः आपके सामने अंक ज्योतिष के रूप में एक आपको आपका स्वभाव कैसा होगा, कैस आर्थिक स्थिति क्या होगी आपको, और सबसे अंक ज्योतिष में सबसे जानने का महत्वपूर्ण जो चीज़ होती है वो होती है कि किन तारीखों में हम कोई कौन सा काम करेंगे, कोई काम शुभ करेंगे तो वह काम हमारा पूर्ण हो जाएगा। यह इसका, और कौन सा रंग हम धारण करें जिसकी वजह से हमारा मान सम्मान बना रहे, समाज में हमारी प्रतिष्ठा बनी रहे और हमारे कार्य सफल होते रहें। तो यह कुछ चीज़ें होती हैं विशेष जो अंक ज्योतिष के माध्यम से पता चलती हैं। तो मैं बताने आपको जा रहा हूँ कि माह मई में जिन लोगों की जन्मतिथियाँ हैं चार, तेरह, बाईस और इकतीस है, उनका भी, उनका विषय मैं आपको जानकारी देने जा रहा हूँ। तो साथियों इन लोगों का मूलांक चार होता है। तो जो इनके कारक ग्रह होते हैं सूर्य और शुक्र, लेकिन जिन लोगों की इकतीस मई की विशेष तिथि है उनके लिए इन, इन कारकों के साथ साथ सूर्य और शुक्र के साथ साथ बुध का भी एक अच्छा संयोग बन जाएगा। तो बुध जानते हैं एक बहुत ही एक सौम्य ग्रह हो, सौम्य ग्रह होता है। अकाउंटेंसी, विद्या, ज्ञान, इन सब चीज़ों के लिए बुध का बहुत बड़ा विशेष महत्व होता है। तो यह एक विचित्र संयोग है। तो इकतीस मई वालों के अंदर संगीत है, कला है, दर्शन, इन चीज़ों की विशेष प्रधानता रहती है। इन चीज़ों में विशेष वो उनका आकर्षण होता है। तो साथियों यह अपने आगे किसी को सुनते नहीं हैं, अपने जो धुन में आती वही करते हैं अपना जो है। इन, ये किसी का बंधन नहीं मानते हैं, एक नई नई खोज करते रहते हैं और अपनी बातों पर अटल रहते हैं। तो इनकी आर्थिक स्थिति क्या होती है, ये बहुत पैसा कमा सकते हैं और पैसा भी क्या होता है कि अचानक भी आएगा और प्रत्याशित पैसा कमा, कमाने की प्रवृत्ति होती है जो है। जैसे आपने कोई अच्छा कोई लेख लिख दिया, अचानक ढेर सारा पैसा आ गया जो आप सोच भी नहीं सकते थे। इस तरह की स्थिति बनती है जो है। जीवन में उतार चढ़ाव बहुत लगा रहता है, जो घटनाएं घटती हैं अप्रत्याशित घटती हैं।
और इनका विवाह भी एक असाधारण स्थिति में ही होता है। इसके साथ साथ साथियों, इनके अंदर एक क्वालिटी होती है कि इन्होंने जो अपने मन में ठान लिया है, जो इन्होंने एक डिसाइड कर लिया है, उस पर ये अपने विचारों पर कट्टर रहते हैं और किसी को सुनते नहीं हैं। इसलिए इस समाज में इनसे लोगों का एक तरह से मेल भाव, प्रेम भाव भी थोड़ा कम हो जाता है। अब इनके लिए स्वास्थ्य इनका कैसा रह सकता है? साथ साथियों, स्वास्थ्य के मामले में भी जैसे इनका स्वभाव विचित्र होता है, उसी तरह से इनका स्वास्थ्य भी एक विचित्र तरह से एक रिएक्शन करता है। अचानक बीमार पड़ जाएंगे और बीमार पड़ने में इनको इन्फ्लुएंजा है, सर्दी जुकाम है, पेट में दर्द है, मरोड़ है, इस तरह से चीज़ें आम दिक्कत पैदा करती हैं जो है। फेफड़ों में सूजन हो सकती है। तो इनके लिए चाहिए कि ये हल्का और सुपाच्य भोजन करें, ज़्यादा गरिष्ठ भोजन ना करें, हल्का सुपाच्य भोजन करें, थोड़ा थोड़ा खाएं और कई बार भले खा सकते हैं लेकिन थोड़ा थोड़ा खाएं, ज़्यादा एक साथ भोजन करने की कोशिश ना करें। तो साथियों, ये जो हमने जो मूलांक बताए थे, जिनकी तिथियां बताई थी चार, तेरह, बाईस और इकतीस, इनके लिए जो सबसे जो महत्वपूर्ण जो अंक होते हैं, अंक होता है, मूलांक होता है चार और छः होता है। जिसे चार हुआ तेरह, बाईस, ये चार अंक होते हैं। उसी तरह से किसी महीने की चार, तेरह, बाईस, इकतीस की तिथियां इनके लिए अच्छी रहेंगी। जिसे सोलह हुआ तो ये जो हमने छः भी बताया है, तो छः में क्या होगा, छः हो गया, पंद्रह हो गया, और इस तरह से जो छः के जिनका जोड़ होता है वो इनके लिए महत्वपूर्ण होता है। और लेकिन जिनका विशेष रूप से जन्मतिथि इकतीस मई के लिए है, उनके लिए पाँच का अंक भी विशेष योगदायक होता है। इसे पाँच हो गया और चौदह हो गया और तेईस हो गया, पाँच जिसका योग होता है, इस यह तिथियाँ, यह योग होता है इनके लिए बहुत ही शुभदायक होता है। इन तिथियों में जिनका योग जो मैंने बताया कि चार छः जो आ, जिनका जन्मतिथि चार तेरह बाईस है, उनके लिए जिन जिन तारीखों का योग चार छः होगा वो विशेष लाभदायक होगा, और जिनके इकतीस तारीख है उनके लिए पाँच का योग भी विशेष लाभदायक होगा। तो इसमें यदि आप कोई महत्वपूर्ण काम करते हैं, कोई नया कार्यक्रम करते हैं किसी भी तरह का, पढ़ाई लिखाई, नौकरी चाकरी में, तो उसमें लिए यह तिथियां उनके लिए शुभदायक रहेंगी। इन तिथियों में किए गए कार्य जो है जब शुरू करेंगे तो सफलतादायक होंगे और जीवन में उन्नतिदायक रहेंगे जो है। तो इनके लिए जो सब जो सबसे जो सफ़ेद इनका जो रंग क्या होना चाहिए साथियों, तो इनको चाहिए कि अपने प्रभाव को बढ़ाने के लिए, समाज में अपनी उन्नति चाहने के लिए और लोगों में अपना प्रभाव बनाने के लिए तो इनको सुनहरा, पीला, नारंगी, नीला और सलेटी रंग के कपड़े पहनेंगे अथवा इस रंग की हैंकी भी रखेंगे। अगर मान लीजिए उस कपड़े उस दिन रोज़ नहीं पहन पाते कि कोई दूसरा रंग का आपने कपड़ा पहन लिया, तो वह उसके लिए उसकी हैंकी रखें अपने जेब में और किसी विशेष कार्यक्रम में जाएं तो उस हैंकी हैंकी का अक्सर प्रयोग करते रहें ताकि लोग उस रंग को देख के आकर्षित हो जाएं। और जिनके लिए जिनकी जन्मतिथि इकतीस मई है उनके लिए सफ़ेद, क्रीम और चमकीले रंग के रंग जो होते हैं ये विशेष रूप से काउंट हो जाएंगे। और इनके रत्न क्या होगा तो पुखराज और हीरा, ये विशेष रूप से कारगर होगा। आप माणिक भी पहन सकते हैं, लेकिन जिन लोगों को पुखराज हीरा पहनना होगा, मैं आशा करूंगा कि पहले उस नग को चेक कर लें, जांच लें। जैसे कि मैंने कई वीडियो में बता रखा है कि अपने सिरहाने रख के उसको वॉच करें, एक दो दिन सो के देखें कि मतलब क्या प्रभाव दिखाता है। यदि दुष्प्रभाव दिखाता है, अर्थात आपको रात में सपने आते हैं, आप उद्विग्न हो जाते हैं, मानसिक कष्ट होता है, चैन से नींद नहीं आती है, तो फिर इस रत्न को धारण ना करें। लेकिन धारण करने से पहले चेक करना जरूरी है क्योंकि कास्टली नग होते हैं। तो मैंने अंक ज्योतिष रूप में आपको एक छोटी सी अच्छी जानकारी दिया, आशा है कि आप इसका लाभ उठाएंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नए विषय पर, तब तक के लिए नमस्कार। वीडियो देखने आपको बहुत बहुत धन्यवाद।